कि अभी एक सवाल आया था कि आप लोग लिखते बिन्द प्रदेश को में उसमें थोड़ा सा संसोधन कर रहा हूं कि बिन्द प्रदेश को अंदोलन को 80-85 से मत देखो इसे 56 से देखो और इस शपन में जम्मद प्रदेश का मरजर हो रहा था तब भी बड़ा अंदोलन खड़ा हुआ था सब जानते हैं सही दुए नंगा चिताली तो अंदोलन तो बिन्द प्रदेश को वही है उस समय तरह से लोग बिन्द के अंदोलन को उन्हाद जीवीत चला रहे हैं चलाना चाहते हैं तो अब बिन्द का अंदोलन चलाना चाहते हो पर उनके ग्रूप कई अब में एक दिन अख़वारों पढ़ा अबी जो नये सिरे से बिन्द प्रदेश के लिए आए पर देखा था कि सुना था खबारों पढ़ा था कुछ वटल जी की एक मंसा हुई कि छोटे प्रदेश बंदे से विकास जाता होता है संकल वपारित हुआ वह लोकसवा जाना है वहां केंद्र को जाना है और अगी 15-20 दिन पहले ही विधायक जी ने आरोक लगा दिया कि संकल पर जरूर हुआ था और वह भेजा नहीं गया था ऐसा करके भी आपकी एक अख़वार में 15-20 दिन पहले छपा है तो मैंने वहां कहा ह कि इसा है मिधान सवाल है जाला कर देखो संकल करके मेरे सामने लाओ था उस जो मैं वाकई में संकल पर गया या कि कि नहीं वेड़ोन वाकई इसके माध्यन से हम अपनी जड़ों को मजबूत करें कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है ऐसा लोग कहते हैं कि मैं भी जब जाता हूं तो लोग कहते हैं कि अंदोलों तो ठीक है पर जनता का पार्टी सीपेसर होना चाहिए जनता का फिर अलागला गुरुप पेसे होंगे फिर उसमें एक जगड़ा और है अभी बिन्न परदेश की जो समूची प्रिष्ट भूम थी वह हमारा खरपालपूर छतरपूर के आगे तक है वो पुराना मक्सा देखियो वहां तक है सब्सक्राइब करके कोई एक साथ बैठ करके सारे लोगों को विचार करें कि तब ऐसा माला जाएगा कि वाख़ए विए कोई अंदोरन होगा नहीं तो जनता जो आक्षेप लगाती है साथ वही भी रोस हो जनता भी आरोप को लगाने को जनता समस्ति है सब्सक्राइब करें वाई बिले खबर में फुलाल इतना ही और भी खबरों के अपडेट्स के लिए आप बने रहिए गुट मॉर्निंग टीवी के साथ नमस्कार मुझे खबरों के लाईप बने पुलाइब को जनता जो चुलाइब को जज़ आप जबरों के लिए गए रहिए उनता भी करें वाईब को जिए को ज़ीवी को जड़ आपारों के लिए